एसन शाह के गहर के बिल्कुल बायर मौजूद हूँ जिन एसन शाह की वालदा की जानिब से जो उनकी बीवी थी एसन शाह की अरीशा शाह उसमे परशा करवा दिया है पैसे लाखों नक्ती और जो जेवराते वो उठा कर बाग चुकी है एसन शाह की वालदा की जानिब से जो उनकी बीवी थी एसन शाह की अरीशा शाह तरहर अक्सटी है और तो जेवराते वो सेते प्रशाह की वालदा से वालदा की जानिब से लुखा कर बाग चुकी है हम घर भी जाने की कोशिश की लेकिन घर में आपका भी होगी है घर में उनके कोई भूूद नहीं था परना वालदा से बीबाट कीज़ें लेकिन सुनने में आ रहा है कि उनकी वालता इसने शदीद परिशान है डिप्रेशन में है क्योंकि उनकी जो बहु ऐसन शागी भीवी अगर से जेवरात और जो नक्ती लाखोर पे है वो उठा कर घर से रफू चकर हो चुकी है और जो ऐसन शागी जो सुस्राल थे यूह जो अरिशा के वालदय नहीं है उनका जो गर है वहां पे भी ताले लगे के पुलिस ने हुनके गर में पिरेट की अचाप मानने की कोशिश किया लेकिन अनके नहीं प्रेष invea कुच दिन पहले जो एच जम दोज dis Terrash अरिश्या शाह की एसन शाह के साथ जेल में से एक आडियो लीक हुई थी जिसमें जो एसन शाह है वो अपनी बीवी को बता रहे थी कोड़ वर्ड में कि मैं जो तुमारे अबू का दोस्त है जो जेलर है जिसने मुझे रेश्ट किया था उसका मैं साथ तावल वालित है तो मैं सोधिया फरार हो जाना है तो जो है मैंने उसको आडियो लीक हुई उसके बाद जो अरिशा है जो एसन शाह की बीवी है वो घर से फरार हो चुकी है नक्ती और जेवरात कीमती इशिया घर से लेके वो यहां से बाग शुकी है जो उनकी वाज़दा उनकी जानिप से जो थाना रावी रोड है वहां पर मुकदमा दर्श करवा दी है एसन शाह की बीवी पर और उसी वज़ा से जो है मेरे बेटे का मर्डर हुआ है अब जैसे ही मामला जो है सोचल मीडिया पर वाइरल होना शुरूब है गर्दिश करना शुरूब है जोनकी भीवी है एसन शाह की वो फिलहाल घर से परार हो चुकी है बाकी क्या मामलात बनते हैं पूलिसों से बिल्कुल मैं उसके घर के बाएर मौजूब हूँकर आप मेरे पीछे देख रहे हैं और टोटल के पिट्रोल पाम के साथ एसन शाह का घर है और ये चछत भी उनके घर की है उपर फ्लाइवर पे मैं खड़ा हूँ ताकि सारे मनाजिर आप लोगों को दिखास हो को रात क्य हमजा बैटको और कैमरा में अधीक बैट साथ को इजादत दें देखते हैं पागिस्तान हबर टीवी अल्ला हाफ़ेश